Hello friends, I am Roshan Jha from CMC IT program YouTube channel. Friends, आज के इस tutorial में हम सीखने वाले हैं command prompt के इस्तेमाल करके कंप्यूटर सिस्टम, डेस्कटॉप और Laptop को सिस्टम इंफॉर्मेशन हम किस तरह डिस्प्ले करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का tutorial. दोस्तों, tutorial शुरू करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूं कि यदि आप न्यू हो या फिर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर दीजिएगा, ताकि हमारे जितने लेटेस्ट वीडियोज हो सबका नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। दोस्तों, यहाँ से कर देते हैं क्लोज, हम शुरू से ही जानते हैं। सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे स्टार्ट में जब भी क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं command prompt है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे राइट क्लिक एडमिनिस्ट्रेटर में हमें जाना है, क्योंकि जितने सारे जो कमांड है सब कमांड एडमिनिस्ट्रेटर में सपोर्ट नहीं होता है। यहाँ पे हम ओपन करेंगे, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पे ये एडमिनिस्ट्रेटर में ओपन हो चुका है दोस्तों। एक एक करके कमांड हम जानते हैं। कमांड सिस्टम इंफॉर्मेशन का मतलब होता है दोस्तों कि motherboard कौन सा कंपनी का है, इसके बाद CPU प्रोसेसर कौन सा कंपनी का है, प्रोसेसर का डिटेल इंफॉर्मेशन कितना मेगाहर्ट्ज़ प्रोसेसिंग स्पीड है, ठीक है, रैम का डिटेल्स क्या है, रैम का स्पीड कितना है, रैम कौन सा कंपनी का है, उसका टोटल कैपेसिटी कितना है, सारे इंफॉर्मेशन आपको कंप्यूटर सिस्टम में जितने hard disk है, रैम है, CPU है, प्रोसेसर है, बोर्ड है, सभी इंफॉर्मेशन। इतना ही नहीं, जितने सारे आपको कंप्यूटर में इंस्टॉलेशन किया गया, ऑपरेटिंग सिस्टम है या फिर एप्लीकेशन प्रोग्राम है, सारा इंफॉर्मेशन यहाँ पे डिटेल्स होगा। दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, इसलिए प्लीज़ स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए हम शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम क्या करते हैं, डब्ल्यू एम आई सी कमांड के बारे में जानते हैं दोस्तों। डब्ल्यू एम आई सी क्या होता है दोस्तों, ये एक फीचर है, ये एक टूल्स है जो किसी भी पार्टिकुलर जो जैसे motherboard है, बोर्ड है तो उसका डिटेल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। ये एक आपको यूटिलिटी है। एम आई सी का फुल फॉर्म होता है दोस्तों Windows management instrumentation command line, ठीक है। तो जब भी हम क्या करेंगे, हालांकि इंटर डालेंगे, इंटर डालने के बाद में आप देख सकते हैं कि डब्ल्यू एम आई सी, हालांकि डब्ल्यू एम आई सी नहीं देने से भी चलेगा, लेकिन हम किसी भी पार्टिकुलर किसी भी कंपोनेंट के बारे में अगर डिटेल जानकारी लेना चाहते हैं तो हमें डब्ल्यू एम आई सी देना होता है, ठीक है। तो चलिए अब डब्ल्यू एम आई सी मैंने वो कर चुका हूँ। अब सबसे पहले हमें motherboard, motherboard क्या होता है, हर कंप्यूटर सिस्टम में एक motherboard होता है जिसे पी सी बी भी कहते हैं, जिसे प्रिंटेड सर्किट बोर्ड कहते हैं। तो motherboard को डिटेल्स देखने के लिए हमें क्या करना होता है दोस्तों, बेस बोर्ड देना होता है। एक कमांड है दोस्तों motherboard के लिए। यहाँ पे बेस बोर्ड लिस्ट, इसके बाद दोस्तों क्या देना होगा, ब्रीफ। ये जो कमांड है बेस बोर्ड लिस्ट ब्रीफ, जो motherboard का डिटेल इंफॉर्मेशन आप दे सकते हैं, मैन्युफैक्चर है, मॉडल है, नेम है, बेस बोर्ड है, प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट का नेम ये है, सीरियल नंबर, सब कुछ यहाँ पे दिया गया है दोस्तों, आसानी से हम देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं सीरियल नंबर है, ठीक है। तो ये motherboard की इंफॉर्मेशन आप जो डब्ल्यू एम आई सी देने के बाद में कि कौन सा कंपनी का है, कौन सा motherboard है, सीरियल नंबर क्या है, सब कुछ आप अच्छी तरह आप देख सकते हैं, ठीक है।
तो चलिए आगे का कमांड में चलते हैं दोस्तों। ये था बेस motherboard का डिटेल्स के लिए। नेक्स्ट है दोस्तों CPU details. अगर प्रोसेसर का डिटेल इंफॉर्मेशन लेना लेना चाहते हैं तो यहाँ पे क्या करेंगे, CPU गेट नेम, ठीक है, यहाँ पे क्या करेंगे, गेट नेम। ये प्रोसेसर डिटेल्स के लिए है दोस्तों। यहाँ पे CPU गेट नेम इंटर डालेंगे तो आप देख सकते हैं कि इंटेल का कोर टू प्रोसेसर है, 6400 जो है यहाँ पे देख सकते हैं ये जो मॉडल, और 2.13 गीगाहर्ट्ज़ प्रोसेसर का प्रोसेसिंग स्पीड है दोस्तों। प्रोसेसर का सारा डिटेल्स, कंपनी का नेम, प्रोसेसर क्या है और प्रोसेसर का कितना मॉडल है और कितना कैपेसिटी है, गीगाहर्ट्ज़ 2.13 गीगाहर्ट्ज़ प्रोसेसिंग स्पीड है दोस्तों, यहाँ पे शो हो चुका है। ये था दोस्तों CPU गेट नेम, ये प्रोसेसर का डिटेल्स इंफॉर्मेशन के लिए ये कमांड हम यहाँ पे हमें यहाँ पे टाइप करना होगा। दोस्तों नेक्स्ट में चलते हैं रैम डिटेल्स। अगर कंप्यूटर सिस्टम में रैम डिटेल्स के बारे में हम जानना चाहते हैं, मतलब रैम का डिटेल्स का मतलब होता है रैम का टोटल कैपेसिटी कितना है, स्पीड कितना है, मॉडल कितना है, ठीक है, तो सब कुछ डिटेल्स जानने के लिए हमें क्या करना होगा दोस्तों, यहाँ पे मेमोरी चिप कमांड है, memory chip get device device locator comma, इसके बाद कैपेसिटी कमा, इसका स्पीड भी चेक करना है, इसके बाद क्या करेंगे, मॉडल भी चेक करना है। जब भी इंटर डालेंगे दोस्तों तो आप देख सकते हैं कि no instant available. Guest mode में दोस्तों ये ओपन किया गया है। अगर कंप्यूटर सिस्टम में यहाँ पे गेस्ट मोड में ओपन है, आप देख सकते हैं ये गेस्ट में है, तो गेस्ट में मेमोरी शो नहीं होगा, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। अब OS detail, OS detail का मतलब होता है ऑपरेटिंग सिस्टम का फुल इंफॉर्मेशन। ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम का कौन सा बीट्स का है ऑपरेटिंग सिस्टम, सारा सर्विस पैक कितना है, सारा इन्फॉर्मेशन यहाँ पे शो होगा। तो OS details के लिए क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे OS, ठीक है, यहाँ पे क्या करेंगे, get OS get caption comma OS architecture, OS architecture, ठीक है। जब भी इंटर डालेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट विंडोज 7 अल्टीमेट है, ये ऑपरेटिंग सिस्टम है, 32 बिट ऑपरेटिंग सिस्टम। OS architecture कितना है, 32। दोस्तों दो तरह के ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं, 32 होते हैं और 64 होते हैं। ये इसमें दोस्तों 32 बिट ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉलेशन किया गया है, ठीक है। तो ये हो गया दोस्तों ऑपरेटिंग सिस्टम का इंफॉर्मेशन, कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम है और कितना बिट का ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो इस कमांड से OS get caption OS architecture से हम जान सकते हैं कि कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम कंप्यूटर सिस्टम में इंस्टॉलेशन किया गया है, वो भी command prompt उपयोग करके, ठीक है। तो दोस्तों अब जानते हैं hard disk डिटेल के बारे में। हालांकि कंप्यूटर सिस्टम का इंफॉर्मेशन में यही जो होते हैं, रैम होते हैं, रैम का इंफॉर्मेशन, hard disk का इंफॉर्मेशन, प्रोसेसर का इंफॉर्मेशन और बोर्ड का इंफॉर्मेशन, इसके बाद एक ठो आपको एप्लीकेशन इंस्टॉल किया गया सॉफ्टवेयर सबका इंफॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो अब hard disk डिटेल के लिए हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे डिस्क ड्राइव है, यहाँ पे डिस्क ड्राइव गेट मॉडल, इसे क्या होता है दोस्तों, तो hard disk में कितना मॉडल है वो डिस्प्ले होगा। साइज से क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे साइज डिस्प्ले होगा। इसके बाद इंटर, जब भी इंटर डालेंगे तो आप देख सकते हैं मॉडल जो है hard disk का ये मॉडल है, आटा डिवाइस यूज़ किया गया है। ये जो दोस्तों आप देख सकते हैं ये आपको बीट में है, ठीक है। ये जो है इसको बीट में कन्वर्ट करके eight bit equal to one byte होता है और कितना गीगाबाइट इसमें कन्वर्ट कर सकते हैं। फिलहाल ये जो आप देख रहे हैं इसे बीट में क्या कहा जाता है, इसमें बीट में शो किया गया है। तो चलिए आगे चलते हैं। अब दोस्तों हमें क्या करना होगा कि अगर हमें कंप्यूटर सिस्टम में क्या-क्या एप्लीकेशन प्रोग्राम इंस्टॉलेशन किया गया है तो उसके लिए दोस्तों एक अलग सा कमांड है, प्रोडक्ट क्या करेंगे, गेट नेम, ठीक है, गेट नेम। इसमें क्या है दोस्तों, तो जब भी आप इंटर डालेंगे तो ये इसका जो प्रोसेसिंग जो होता है कुछ टाइम लेगा, और कितना टाइम लेगा अभी मैं बता रहा हूँ कि आपके कंप्यूटर सिस्टम में कितना आप एप्लीकेशन इंस्टॉल किया गया है उस हिसाब से टाइम लेता है। अगर थोड़ा ही एप्लीकेशन इंस्टॉलेशन है तो शॉर्ट टाइम लेगा, अगर ज़्यादा है तो लॉन्ग टाइम लेगा। आप देख सकते हैं कि जितना सारा जो ये है सब एप्लीकेशन प्रोग्राम आपके कंप्यूटर में इंस्टॉलेशन किया गया है। तो इस तरह हम आसानी से command prompt के माध्यम से हम कंप्यूटर सिस्टम का जितना जो इंफॉर्मेशन है, डेस्कटॉप या Laptop का इंफॉर्मेशन है, motherboard का इंफॉर्मेशन, CPU का इंफॉर्मेशन, रैम का इंफॉर्मेशन, ओएस का इंफॉर्मेशन, hard disk का इंफॉर्मेशन और जो एप्लीकेशन प्रोग्राम इंस्टॉलेशन है उसका इन्फॉर्मेशन सब कुछ आसानी से ले सकते हैं। इसके साथ साथ आज का tutorial यहीं पर खत्म होता है और आप सबसे रिक्वेस्ट है कि यदि वीडियो पसंद आए तो LIKE करें, एक दूसरे के साथ SHARE करें और नई वीडियो पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को SUBSCRIBE करें। और किसी तरह का कोई प्रॉब्लम हो, हमारे बहुत सोशल मीडियाज है, आप COMMENT कर सकते हैं ताकि सोल्यूशन कर सकूँ। धन्यवाद।